कई बार दुर्भाग्य हमारे पीछे इस तरीके से लग जाता है जैसे उसका और हमारा जन्मों का साथ हो। कुछ भी करें, कोई भी काम हो, पूरा नहीं होता। कुछ ना कुछ गड़बड़ हो ही जाती है। सारे अपने भी दुश्मन बन बैठते हैं। आइए शायद इन्हें हम दूर कर पाएँ कुछ उपाय करके। गरीबी आपके घर आकर बैठ गई है, निकालने से भी नहीं निकल रही। तो आप पानी भरे घड़े में राई के पत्ते डालकर इस जल को अभिमंत्रित करें। जिस भी व्यक्ति को इससे स्नान कराया जाएगा, उसकी दरिद्रता और शरीर के सभी रोग नष्ट हो जाएँगे। किसी भी मंगलवार की शाम को आप एक नर और एक मादा तोता लेकर आएँ और उन्हें रात भर घर में रखने के बाद बुधवार की शाम को उन्हें हाथ में लेकर कहें कि जैसे हम तुम्हें आज़ाद कर रहे हैं, उस तरह आप हमें भी बंधनों से आज़ाद कर दो और हमारे सारे कष्ट दूर कर दो। फिर उन दोनों तोतों को अपने हाथ से आज़ाद कर दें। एक रोटी लें। इस रोटी को अपने ऊपर से 31 बार उतार लें। प्रत्येक बार वार करते समय इस मंत्र का उच्चारण भी करें। ओम दुर्भाग्य नाशिनी दोम दुर्गाय नमः। बाद में इस रोटी को कुत्ते को खिला दे या फिर बहते हुए पानी में बहा दे। ध्यान रहे, यह टोटका सूर्योदय के बाद और सूर्यास्त से पहले करना है। हर पूर्णिमा के दिन सबसे पहले पीपल को जल दें और लक्ष्मी मंत्र की एक माला जाप करें। ऐसा करने से धीरे धीरे आर्थिक परेशानियाँ दूर हो जाएँगी। आप अपने घर में जिस डब्बे में आटा रखते हैं, उसमें पाँच तुलसी के पत्ते और दो केसर के दाने रख दें। याद रखें, शनिवार के दिन ही आटा पिसवाएँ और उसमें चना ज़रूर मिलवाएँ। ऐसा करने से सारी समस्याएँ दूर हो जाती हैं और घर में पैसा टिकने लगता है। किसी भी शुभ मुहूर्त में आप जल्दी सुबह उठकर लाल रेशम का कपड़ा लें और उसमें अखंडित 21 चावल के दाने बाँध लें। इसके बाद लक्ष्मी माँ की पूजा करें। इस बंधे हुए चावल को आप पूजा में रखें। पूजा के बाद माँ से अपनी मनोकामना मांगे और चावल की पोटली को अपने पर्स या फिर जहाँ पर आप पैसा रखते हैं उस तिजोरी में रख दें। ऐसा करने से आपकी सारी आर्थिक समस्याएँ दूर हो जाएँगी। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार हर रोज माँ काली की पूजा करनी चाहिए और शुक्रवार के दिन काली मंदिर जाकर धूप दीप के बाद भोग लगाएँ। साथ ही माँ काली की स्तुति भी करें और मनोकामना मांगे। ऐसा करने से आपके घर में नकारात्मक शक्ति खत्म होती है और सकारात्मक ऊर्जा का प्रवेश होता है। इसी तरह की अन्य बातें, उपाय और व्रत कथाएँ जानने के लिए आप हमारा चैनल Vastu shastra देखते रहें और अगर पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। नमस्कार।